नमस्कार दोस्तों, मैं advocate Vishnudhari Singh, advocate Vishnudhari Singh legal channel में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, प्रत्येक रविवार को मेरा क्वेश्चन आंसर सीरीज होता है। आज मैं आपके दिए हुए कमेंट में जो प्रश्न है उसके उत्तर मैं दे रहा हूं। दोस्तों, मेरा यह वीडियो या मेरा अन्य जितना भी वीडियो है वो सब फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी लोड होता रहता है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आप फेसबुक या इंस्टाग्राम पर देखना चाहें तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के माध्यम से आप फेसबुक या इंस्टाग्राम पर भी आप हमारा वीडियो देख सकते हैं। तो आइए अब मूल बिंदु क्वेश्चन आंसर पर आएं। पहला प्रश्न है एन वाई के साहब का। इन्होंने कहा कि मेरा एक पैतृक घर है जो मेरे कब्जे में है। मेरे अन्य दो भाई और मेरी दो बहन ये मिलकर किराएदार से मिलकर के उन लोगों को रजिस्ट्री कर दें। क्या ऐसी परिस्थिति में वह घर पुनः मेरा हो सकता है? क्या हमारे भाई और बहन के द्वारा जो किराएदार को रजिस्ट्री की गई है वह कैंसिल हो सकता है और मुझे घर वापस मिल सकता है? एन वाई के साहब, section 22 hindu succession act कहता है कि परिवार का कोई भी सदस्य अगर पारिवारिक बंटवारा नहीं हुआ है और इस बीच में अगर वो अपनी हिस्से की संपत्ति बेचना चाहता है तो पहला खरीदने का अधिकार उसके अन्य भाइयों को होगा। आपके दो भाई और दो बहन बिना बांटे हुए मकान में बेच चुके हैं। ऐसी परिस्थिति में आप सिविल कोर्ट में जाएं, वहां सेक्शन 22 यानी 22 hindu succession act 1956 के धारा के अनुसार आप अपने दो भाइयों पर, बहनों पर और उस किराएदार पर जिसने उन लोगों से मकान लिखवाया है, इन लोगों पर केस करें। आपको इसके लिए रजिस्ट्री की गई है, जो सेल डीड बनाया गया है भाई और बहन के द्वारा, उसमें जितनी कीमत की तय की गई है रजिस्ट्री में, उस कीमत को न्यायालय में कोर्ट फीस के रूप में जमा कर देना होगा, जो बाद में चलकर वो खरीदार को प्राप्त हो जाएगा और उनकी रजिस्ट्री कैंसिल हो जाएगी और पुनः वो सारा घर आपके हिस्से में चला आएगा। अब अगला प्रश्न है बउआ सोनी साहब का। बउआ सोनी साहब ने कहा कि मेरे एक चाचा ने मेरे बाबा से 2017 में कुछ ज़मीन जो पैतृक था उसकी रजिस्ट्री करवा ली, तो मैंने उस रजिस्ट्री को तोड़ने के लिए जूनियर डिवीजन सिविल कोर्ट में मुकदमा दायर किया। इसी बीच में सन 2018 में हमारे बाबा से वही चाचा जी ने सारे पैतृक संपत्ति को वसीयत करवा लिया। ऐसी स्थिति में अब मैं क्या करूं? dakhil kharij के लिए भी मैंने आवेदन दिया, लेकिन dakhil kharij भी नहीं हो रहा है। कैसे मैं अपना dakhil kharij भी कराऊं? बउआ सोनी साहब, आप अपने सिविल कोर्ट में जो मुकदमा किए हैं registry cancellation का, जो आपके बाबा ने आपके चचा के पक्ष में किया था, उसी में आप ऑर्डर सिक्स रूल सेवनटीन सीपीसी के अंदर में एक अमेंडमेंट का आवेदन दें और उसमें ये कहें कि 2018 में मेरे बाबा ने सारी पैतृक संपत्ति अपने एक बेटा यानी कि चाचा जी को जो वसीयत किया है उसका मेंशन करें, ताकि आपके प्लेंट में भी यह बात चढ़ जाए कि आपके बाबा ने सारी संपत्ति का वसीयत अपने एक बेटे के नाम पर कर दिया है। वैसी परिस्थिति में आपके प्लेंट में अमेंडमेंट हो जाएगा, आपके वाद पत्र में सुधार हो जाएगा और जो आपके बाबा ने वसीयत किया है आपके चचा जी को, वह वसीयत का भी सुनवाई इसी मुकदमे में हो जाएगा। और इस मुकदमा का फैसला होने के बाद आप इसी फैसला के सर्टिफाइड डिग्री को लेकर के, सर्टिफाइड कॉपी को लेकर के आप सीओ साहब के यहाँ जाएंगे या तहसीलदार के यहाँ जाएंगे, वहाँ जाने के बाद आपका dakhil kharij पुनः हो जाएगा। इसके लिए आप घबराएं नहीं। अगला प्रश्न है नवलेश कुमार जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा है कि एक पिता ने अपनी पैतृक संपत्ति को बेच दिया, मुझे बेचा, और बेटा ने पुनः उसी पैतृक संपत्ति का जो विक्रय पत्र था उसी को कैंसिल कराने के लिए सिविल कोर्ट में मुकदमा किया। अब मैं क्या करूं? नवलेश कुमार जी, अगर पिताजी के पास पैतृक संपत्ति थी और सारी संपत्ति आपको बेच दिया, वैसी परिस्थिति में उनके बेटा का भी हिस्सा उसमें था। अगर आपके, अगर उनके पिताजी की कमाई की संपत्ति होगी या उनके पैतृक संपत्ति में सिर्फ पिताजी का हिस्सा होगा, तब तो टाइटल सूट आप जीत सकते हैं। लेकिन अगर पिताजी सारे पैतृक संपत्ति को, जिसमें उनका बेटा का भी हिस्सा है, अगर आपको रजिस्ट्री कर दें तो वह रजिस्ट्री न्यायालय अमान्य कर देगा। वैसी परिस्थिति में आपको सिर्फ पिताजी का हिस्सा मिलेगा और बेटा का हिस्सा बेटा को पुनः वापस चला जाएगा। अगला प्रश्न है वीरेंद्र कुमार जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि मेरे पिताजी तीन भाई थे, 1978 में तीनों भाइयों में बंटवारा हो गया। 2014 में अप, अपने मंझले भाई की पूरी संपत्ति, चूंकि वो नाबालिग होंगे या उनके पास संपत्ति रखने की जरूरत नहीं होगी, वो अपनी सारी संपत्ति इनके पिताजी को बेच दी। अब जो छोटा भाई है वो 2018 में सिविल सूट का मुकदमा किया है, क्या वह रजिस्ट्री कैंसिल हो जाएगी? वीरेंद्र कुमार जी, वह रजिस्ट्री कैंसिल नहीं होगी, क्योंकि बंटवारा अठहत्तर में हो चुका था और एक जो मंझला भाई था अपने हिस्से की संपत्ति आपके पिताजी को रजिस्ट्री किया था, छोटे भाई का उसमें कोई हिस्सा नहीं है। ऐसी परिस्थिति में आपके मंझले चाचा द्वारा जो आपके पिताजी को रजिस्ट्री किया गया है वह कैंसिल नहीं होगा और आप जमीन के मालिक बने रहेंगे। अगला प्रश्न है मंटू कुमार जी का, जो गोपालगंज के रहने वाले हैं। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा, मेरे दादाजी के तीन पुत्र थे, दादाजी का स्वर्गवास हो गया तो दादी जी ने सारे पैतृक संपत्ति का आधा अपने दो पुत्रों के पत्नी के नाम से वसीयत कर दिया या दान दे दिया।
क्या वैसी परिस्थिति में हमें उस दान दिए हुए संपत्ति वापस मिल सकते हैं? क्या उसमें मेरा हिस्सा वापस मिल सकता है? आगे कहते हैं कि मुझे उसके दान के बारे में जो दादी जी ने अपने दो पुतोहू के नाम पर दान दिया था, उसका पता इनको पंद्रह साल बाद चला। तो मंटू कुमार जी, आप घबराए नहीं, आप सिविल कोर्ट में जाएं, वहां पर डीड कैंसिलेशन का मुकदमा दायर करें। चूंकि आपके दादी जी सारे पैतृक संपत्ति की मालकिन नहीं थी, वो सिर्फ अपने हिस्से की मालकिन थी और कानून के अनुसार भी दान वही संपत्ति दिया जा सकता है, या तो आपकी वो निजी कमाई हो या आपके अपने हिस्से की हो। अन्य किसी के हिस्से की संपत्ति न दान दिया जा सकता है न बेचा जा सकता है। वैसी परिस्थिति में आपकी दादी जो आधा जमीन अपने पुतोहू के नाम पर दान कर दी, वह registry कैंसिल हो जाएगा। और हाँ, आपका कहना है कि पंद्रह साल बाद आपको जानकारी हुई, इसके लिए भी मत घबराएं। Limitations Act का आर्टिकल पैंसठ कहता है कोई रजिस्ट्री बारह साल तक चुनौती दी जा सकती है, लेकिन इसके लिए जरूरी है कि उस रजिस्ट्री होने के बारे में हमें जानकारी हो। चूंकि आपको रजिस्ट्री होने के पंद्रह साल बाद मालूम हुआ, तो आप अपने सिविल केस में जो आप केस करेंगे उसके साथ एक कंडोनेशन पिटीशन भी देंगे, क्षमा प्रार्थना पिटीशन, जो सेक्शन फाइव Limitations Act के अंदर में होगा। सेक्शन फाइव Limitations Act कहता है जब आपको रजिस्ट्री के बारे में मालूम हो या जब आपको दान पत्र के बारे में मालूम हो, केस करने की जो अवधि होनी चाहिए बारह साल, उसकी गणना उसी दिन शुरू होगी। चूंकि आपको मालूम अब पड़ा है कि मेरे दादी जी ने आधी संपत्ति दान दे दी है, वैसी परिस्थिति में आप एक कंडोनेशन पिटीशन के साथ सिविल कोर्ट में वाद पत्र दायर कर सकते हैं, प्लेंट दाखिल कर सकते हैं और मुकदमा सुनवाई के बाद आपके पक्ष में फैसला होगा और आपका सारा हिस्सा निकाल दिया जाएगा। अगला प्रश्न है अर्जुन यादव जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि मेरे पिताजी ने सस्ते दाम के चक्कर में एक जमीन खरीद ली, उस जमीन पर मुकदमा चल रहा था जिसकी जानकारी इनके पिताजी को नहीं थी। वह मुकदमा लगभग बीस साल से चल रहा था। dakhil kharij कराने जाता हूं, dakhil kharij भी नहीं होता है। ऐसी परिस्थिति में मैं क्या करूं? उत्तर में मुझे कहना है अर्जुन यादव जी, जिस जमीन पर मुकदमा चल रहा हो वह जमीन पक्षकार नहीं बेच सकता। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट का धारा बावन यही कहता है, लेकिन इससे रजिस्ट्री शून्य घोषित नहीं हो जाती। आपको उस केस में हाजिर हो जाना है, इंटरवेनर बन के अपीयर हो जाना है। अपीयर होने के बाद आप अपना सारा पक्ष जो आप प्रश्न में किए हैं वो सारा पक्ष न्यायालय में रखें। अगर आपके बेचने वाले का टाइटल बनता होगा उस जमीन पर, तो फैसला होने के बाद उनके पक्ष में मुकदमा का निर्णय हो जाएगा और जिस दिन फैसला उनके पक्ष में हो जाएगा, जिसने आपको जमीन बेचा, तो उसी दिन आप जो रजिस्ट्री करवाए हुए हैं वह जमीन आपकी हो जाएगी और उसकी सर्टिफाई कॉपी, उस जजमेंट का सर्टिफाई कॉपी लेकर आप तहसीलदार साहब के यहाँ जाएंगे, सीओ साहब के यहाँ जाएंगे और वहाँ आपके ज़मीन का dakhil kharij आपके नाम पर कर दिया जाएगा। धन्यवाद। यही मेरा प्रश्न उत्तर सीरीज समाप्त हुआ। अब विशेष अगले वीडियो में अगर आपको मेरा यह प्रश्न उत्तर सीरीज पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद दाहिने तरफ का बेल बटन दबाना न भूलें। और हाँ दोस्तों, अपने दोस्तों को भी शेयर करें, अपने कुटुंब को भी शेयर करें, ताकि इस तरह के प्रश्नों का अगर कोई कानूनी समस्या उनके समक्ष है तो मेरे द्वारा बताए गए उत्तर के अनुसार वह अपना समाधान ढूंढ सके। धन्यवाद।